नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu Consultant. आज मैं आपको एक फैक्ट्री के बारे में जानकारी देना चाहूँगा। आप अपनी नई फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं और फैक्ट्री में अंडरगारमेंट्स का काम शुरू करने जा रहे हैं, तो एज पर वास्तु आपकी फैक्ट्री का सेटअप कैसा होना चाहिए। आज मैं जो बताने जा रहा हूँ वो है वेस्ट फेसिंग फैक्ट्री। आप अपनी नई फैक्ट्री बनाने जा रहे हैं, सबसे पहले तो आपको अपनी फैक्ट्री बनाते समय vastu shastra के अनुसार किन किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। आपकी अपनी जो फैक्ट्री बनने जा रही है वो आपकी इंडस्ट्रियल एरिया में है और इंडस्ट्रियल एरिया के हिसाब से वहाँ के जो नॉर्म्स है उसके हिसाब से आप अपनी बिल्डिंग को बनाएं। vastu shastra के अनुसार आपको अपनी उस फैक्ट्री में किन किन खास बातों का ध्यान रखना है, इसके बारे में मैं बताना चाहूँगा। क्लीन होनी चाहिए, ऊबड़ खाबड़ ऊंची नीची टूटी हुई नहीं होनी चाहिए। जितनी स्मूथ आपकी रोड होगी उतनी ही फैक्ट्री आपकी बहुत बढ़िया चलेगी। ये हमारा एक बड़ा गेट हो गया, इसी के साथ में एक छोटा गेट आपका यहाँ आ जाएगा। आप अपने प्लॉट के अंदर बेसमेंट बनाते हैं तो बेसमेंट आपको किस प्रकार से बनानी चाहिए उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। ये आपकी अपनी बिल्डिंग इस प्रकार से आपकी अपनी बिल्डिंग बननी चाहिए, यानी आपका फ्रंट में भी ओपन एरिया रहेगा, नॉर्थ में भी ओपन एरिया रहेगा और ईस्ट में यानी पूर्व दिशा में भी ओपन एरिया रहेगा। यानी आपने ओपन एरिया रखना है। जितना ओपन एरिया आप फ्रंट में रखते हैं उससे ज़्यादा ओपन एरिया आपने ईस्ट में पूर्व दिशा में रखना है। आप अपने यहाँ बेसमेंट हंड्रेड परसेंट बनाते हैं तो वो बेसमेंट आपकी बहुत ही अच्छी रहेगी। हंड्रेड परसेंट बेसमेंट बनाने में कोई दिक्कत नहीं होती। यदि आप अपनी बेसमेंट जितनी बिल्डिंग बना रहे हैं उसके अंदर बनाते हैं तो आपकी फैक्ट्री चलने में नहीं आएगी, कोई ना कोई दिक्कत बनी रहेगी। इंडस्ट्रियल एरिया में ज़्यादातर देखने में आता है कि जितनी हम बिल्डिंग बनाते हैं, जितना ऊपर यानी ग्राउंड फ्लोर पर कवर एरिया होता है, बेसमेंट में कवर एरिया ज़्यादा होता है। यानी बेसमेंट इतने पोर्शन में तो आपकी अपनी बेसमेंट बनती ही है, इसी के साथ में ये बेसमेंट यहाँ से लेकर यहाँ तक और ऐसे ही यहाँ से लेकर यहाँ तक भी बना लेते हैं। मैं कहूँगा अगर पॉसिबल हो तो आप बेसमेंट इस एरिया में भी बेसमेंट ज़रूर बनाएं। ऐसे ही ये एरिया भी आपका बेसमेंट में बन जाएगा। ये एरिया जो बनेगा यानी नॉर्थ जोन और ईस्ट जोन जो बेसमेंट की बनेगी वो आपकी ग्राउंड फ्लोर में पार्किंग एरिया के लिए इस्तेमाल होगी, ओपन एरिया के लिए इस्तेमाल होगी। यानी जो ये बिल्डिंग आपकी बन रही है, इस बिल्डिंग का फ्लोर लेवल आपका ग्राउंड के लेवल से लगभग दो फुट तीन फीट जितना आप रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। लेकिन बेसमेंट कितनी बनेगी आपकी? साउथ वेस्ट से वेस्ट होते हुए नॉर्थ वेस्ट तक, और नॉर्थ वेस्ट से नॉर्थ होते हुए नॉर्थ ईस्ट तक, और नॉर्थ ईस्ट से ईस्ट होते हुए साउथ ईस्ट तक। ये इतना एरिया आपका कंप्लीट बेसमेंट बन जाता है और ऐसी बेसमेंट बनने पर कभी भी दिक्कत नहीं आती। अब इसी में मैं आपको खास बात बताना चाहूँगा, क्योंकि मैं जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ इसमें आपको बहुत सारी ऐसी खास बातें बताऊँगा, आप उसको समझकर अपने यहाँ छोटे-छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि आपकी अपनी बिल्डिंग बनने जा रही है, तो बिल्डिंग बनने जा रही है तो ये काम आप अपने यहाँ पर कर सकते हैं। ये आपकी अपनी बेसमेंट बन गई। बेसमेंट में सबसे ज़रूरी काम क्या होता है? फर्श की ढलान। जिस बेसमेंट के अंदर फर्श की ढलान, floor slope सही नहीं होता, उस बेसमेंट के अंदर वर्किंग अच्छी नहीं होती। vastu shastra में बेसमेंट को अच्छा नहीं माना गया है, तलघर को अच्छा नहीं माना गया है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा, आप अपनी फैक्ट्री के अंदर बेसमेंट बना रहे हैं तो बेसमेंट में जो floor slope होना चाहिए वो कंप्लीट साउथ वेस्ट से नॉर्थ वेस्ट की ओर, साउथ से नॉर्थ की ओर और साउथ ईस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर आपका फर्श का स्लोप होना चाहिए। जब आप फर्श का स्लोप कर लेते हैं, फर्श की ढलान नॉर्थ में कर लेते हैं, तो आपकी अपनी बेसमेंट के अंदर जो वर्किंग आप करते हैं उस वर्किंग में आपको कामयाबी मिल जाती है। बेसमेंट के अंदर जल्दी सी वर्किंग अच्छी नहीं होती, ज़्यादातर बेसमेंट खाली रहती है या उनके अंदर कबाड़ भर दिया जाता है। आज छोटी सी जगह खरीदने के लिए भी बहुत सारा पैसा लगता है और हर आदमी ये चाहता है कि मैं अपने उस जगह का प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज़ कर सकूँ। तो ज़्यादातर लोग अपनी बिल्डिंग के अंदर बेसमेंट बना लेते हैं। जब आप बेसमेंट बनाएं तो इन खास बातों का ज़रूर ध्यान रखें और फर्श की ढलान साउथ से नॉर्थ की ओर ज़रूर करनी है। इसी के साथ आपने एक खास बात और ध्यान रखनी है, जब आप अपनी बिल्डिंग बनाते हैं तो बिल्डिंग बनाते समय ध्यान रखना है जो आपका क्रॉसिंग है, इस क्रॉसिंग को लेकर इस हिस्से में कोई भी पिलर नहीं आना चाहिए। इसी के साथ आपको एक बात और ध्यान रखनी है, जब आप बेसमेंट बनाते हैं तो जितनी आपकी अपनी बेसमेंट है, यहाँ से लेकर यहाँ तक और यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी कि पूरे प्लॉट का सेंटर, बनी बेसमेंट का सेंटर और इसी के साथ जो आपकी अपनी बिल्डिंग ऊपर निकल कर आएगी ये बिल्डिंग, इस बिल्डिंग का सेंटर, इन तीनों पॉइंट को आप थोड़ा सा नोट जरूर करें। वहाँ पर पिलर नहीं आना चाहिए। जब भी किसी भी बिल्डिंग के सेंटर में पिलर आ जाता है तो उस फैक्ट्री को चलने में दिक्कतें आती है। आपकी अपनी फैक्ट्री बनी हुई है और आपके यहाँ सेंटर के अंदर पिलर आ रहा है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने पिलर के ऊपर वाइट कलर का पेंट कराएं या ऑफ वाइट कलर का पेंट कराएंगे तो मेरा अपना मानना है कि आपको रिलीफ जरूर मिल जाएगा। vastu shastra के अनुसार इस प्रकार आप अपने बेसमेंट का सेटअप कर सकते हैं। आप अपनी जब बेसमेंट बनाएं तो इन बातों का ध्यान रखें और इसी के साथ में जो आपने अपने यहाँ stairs बनानी है वो stairs आपकी नॉर्थ जोन में आएगी। यहीं पर आपके अपने लिफ्ट और stairs बना सकते हैं। stairs और दूसरी जगह भी बना सकते हैं, लेकिन क्लाइंट की अपनी रिक्वायरमेंट है कि stairs मेरे को लेफ्ट मेरे को नॉर्थ में ही चाहिए, क्योंकि जो ड्राइवे है इसमें गाड़ी सीधी लग जाए और यहीं से माल अपना अंदर भी आ जाए और बाहर भी चला जाए। इसलिए stairs और लिफ्ट जो बनेगी वो आपकी नॉर्थ जोन में बनेगी। इन बातों का आप ध्यान रखकर अपने यहाँ अपनी फैक्ट्री का सेटअप कर सकते हैं। मैंने आज आपको बताया है बेसमेंट के बारे में, vastu shastra के अनुसार आप अपने यहाँ बेसमेंट का सेटअप कैसे कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर के सेटअप के बारे में बताऊंगा कि vastu shastra के अनुसार आपको किस प्रकार से अपना सेटअप ग्राउंड फ्लोर का और फर्स्ट फ्लोर का करना चाहिए। ऐसे ही मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा सेकंड फ्लोर का सेटअप आपने किस प्रकार से करना है और उसके बाद मैं आपको इसके अंदर अंडरगारमेंट्स की फैक्ट्री लगाने का सेटअप किस प्रकार से करना चाहिए। आपके यहाँ कटिंग मशीन कहाँ लगेगी, सिलाई मशीन आपके यहाँ कहाँ लगेगी, कहाँ आपका रॉ मटेरियल स्टोरेज होगा, कहाँ आपका पैकिंग मटेरियल स्टोरेज होगा और कहाँ पर आपने अपने यहाँ फिनिश गुड्स रखने हैं, इसके बारे में मैं डिटेल से अपने इन वीडियो में ज़रूर बताऊंगा, क्योंकि एक फैक्ट्री का प्रॉपर तरीके से सेटअप करने के लिए एक वीडियो नहीं बन सकती, इसलिए मैं इसके कई पार्ट बनाऊंगा जिसे आप अच्छे तरीके से देखकर समझकर अपनी फैक्ट्री का सेटअप कर सकते हैं। आपका अपना वेस्ट फेसिंग प्लॉट है और उसमें आप अपनी बिल्डिंग बनाने जा रहे हैं तो vastu shastra के अनुसार इस प्रकार आप अपनी बिल्डिंग बना सकते हैं। और आप अपनी बिल्डिंग के अंदर कोई दूसरा काम करना चाहते हैं तो उसके बारे में आप हमसे ऑनलाइन कंसल्टेंसी भी ले सकते हैं। अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। और आप अपनी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से vastu shastra के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं।
मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको लगता है सही है तो आप अपने यहाँ इस प्रकार से सेटअप एज पर वास्तु कर सकते हैं। आप vastushastra में रुचि रखते हैं, वास्तु सीखना चाहते हैं तो आप हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक सिंपल सरल हिंदी भाषा में लिखी गई है, जिसे आप आसानी से समझ सकते हैं और आप अपने यहाँ पर छोटे छोटे बदलाव करके भी अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे ही मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 380 प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी वो सभी वीडियो देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।